Hello friends, this is Mukesh from learning technology और न्यू वीडियो के साथ मैं वापस फिर से आ चुका हूँ हमारे सपनों का घर हम कैसे बनाएं इसके नेक्स्ट पार्ट में। तो आज हम बात करेंगे बिल्डिंग परमिशन प्रोसीड्योर के बारे में। हम परमिशन कैसे ले, जो बिल्डिंग हम बनाने वाले हैं, जो घर हम अपना बनाने वाले हैं, उसके लिए परमिशन की ज़रूरत होती है, वरना वो एक अवैध घर माना जाता है, इलीगल घर माना जाता है। गवर्नमेंट जब भी चाहे उसे सीज कर सकती है, उसे तोड़ सकती है या उसके संग कुछ भी कर सकती है। तो अच्छा रहेगा आपके लिए, आप जब भी घर कुछ बनाओ तो उसका परमिशन प्रॉपर तरीके से ले लो तो ही घर बनाओ, उसका प्लान सैंक्शन करवा लो तब जाके घर बनवाओ। तो आज मैं इसके पूरे प्रोसीड्योर के बारे में बात करूंगा कि अगर आप nagar palika में रहते हैं या महानगर पालिका में रहते हैं या नगर परिषद में रहते हैं, पंचायत एरिया में रहते हैं, बहुत जगह इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, बट आप चाहो तो वहाँ पर भी बनवा सकते हो। बहुत कोई बोलते हैं कि पंचायत एरिया में इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, बट ऐसा नहीं है, आप चाहो तो वहाँ से भी आप परमिशन ले सकते हो। परमिशन लेके घर बनाना ही अच्छी बात है, ठीक है। तो आज मैं पूरे डिटेल से बताने वाला हूँ इसका प्रोसेस क्या है, आप कैसे बनवाओगे, किसके पास जाओगे, वो कैसे, उसका स्टेप बाय स्टेप सारा डिटेल्स में बताऊंगा। तो अगर आप ऐसे ही वीडियोस अपने नोटिफिकेशन में डेली पाना चाहते हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वरना कुछ मिस हो जाएगा तो मुझे ब्लेम मत कीजिएगा कि आप सर बताए नहीं, ठीक है। तो सब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात आती है, आप जो ड्राइंग बनवाए हो अपने इंजीनियर से या आर्किटेक्ट से, ठीक है, या किसी से भी, तो उसे पास करवाना होगा। किससे? अथॉरिटी से, जो अथॉरिटी आपके वहाँ पे अवेलेबल है, या तो वो कॉर्पोरेशन हो गया, या मेट्रोपॉलिटन में वो म्यूनिसिपैलिटी हो गया, ठीक है। तो प्रोसेस क्या है, सबसे पहले तो आपका ड्राइंग आपका रेडी होना चाहिए, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स, आपके डीड वगैरह हो गया, आपके जितने भी ज़मीन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, डीड वगैरह हो गया, फिर जाकर आपके ड्राइंग जो है पूरा डिटेल्स ड्राइंग का होना चाहिए, स्ट्रक्चरल से लेके प्लान से लेके सब चीज़। अगर ये सारा ड्राइंग आपके इंजीनियर या आपके आर्किटेक्ट जो हैं वो रेडी करके रख दिए हैं, तब आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। अब वो क्या करेगा, उन सारे डॉक्यूमेंट्स को क्या करेगा, अब जमा देगा, सबमिट करेगा परमिशन के लिए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सबसे पहला प्रोसेस कि आपको परमिशन के लिए सबमिट करना है सारे डॉक्यूमेंट्स को, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रोसेस क्या आता है, स्क्रूटनी पेमेंट का। ये स्क्रूटनी पेमेंट क्या होती है, देखिए एक बात मैं समझाता हूँ। आप क्या किए, सारा ड्राइंग लेके किसको सबमिट किए, गवर्नमेंट को सबमिट किए, जो चेक करेगी कि आपका जो प्लान है वो सही है या नहीं। वास्तु के हिसाब से तो देखेगी ही, प्लान्ड सिटी के हिसाब से देखेगी, मतलब आपका घर बनने से किसी और को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है, आपका घर जो बना रहे हो वो सेफ तो है, सेफ्टी के तरीके से भी आपका सेफ होना चाहिए आपका घर, ठीक है। और भी बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जो गवर्नमेंट चेक करती है आपके प्लान को सैंक्शन करने से पहले। तो आपका काम जब शुरू करेगी गवर्नमेंट तो वो फ्री में नहीं करेगी ना, वो तो चार्ज करेगी उसके लिए। तो वो स्क्रूटनी पेमेंट उसी चीज़ के लिए होता है कि ताकि वो अपने वैल्यूएबल टाइम को दे सके आपके काम को करने के लिए। तो इसीलिए ये चार्जेस गवर्नमेंट आपसे लेती है, स्क्रूटनी चार्जेस। ये अलग अलग स्टेट में अलग अलग होती है, तो ये डिपेंड करता है आपके वहाँ पे कैसी है, ठीक है। तो स्क्रूटनी पेमेंट हो गया, आप स्क्रूटनी पेमेंट दे दिए। जैसे ही आप पेमेंट दोगे आपके प्लान पे, आपके ड्राइंग पे सारे चेकिंग चालू हो जाएंगे। तो नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, ठीक है। तो उस ऑफिस में जो भी क्लर्क लेवल पे होगा वो क्या करेगा, आपके सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा, आपके ड्राइंग को वेरीफाई नहीं करेगा। सबसे पहले आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा कि वो सही है या नहीं, ठीक है। जब वो सही है, वो देख लिया कि हाँ ये बंदा जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट किया है वो सारा सही है, तब वो क्या करेगा, उन सारे ड्राइंग को ट्रांसफर करेगा अपने हायर अथॉरिटी के ऊपर, जो कि इंजीनियर के पास चला जाएगा। वो क्या करेंगे, आपके डॉक्यूमेंट्स को फिर से वेरीफाई करेंगे। डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद आपके ड्राइंग के ऊपर वो चेक करना चालू कर देंगे, ठीक है। तो ड्राइंग देखा जाएगा कि सेफ्टी है कि नहीं, सेफ है कि नहीं, सारा चीज़ सही है कि नहीं, प्लान, सेक्शन, आर्किटेक्चर, स्ट्रक्चरल जितने भी ड्राइंग है सब चेक कर लेने के बाद अगर उन्हें लगता है कि सही है तो ठीक है, अगर हो सकता है कि उन्हें लग रहा है कि नहीं इसमें कुछ करेक्शन ज़रूरत है, तो वो क्या करेंगे, आपको वापस कर देंगे, आपको लौटा देंगे। और इसके लिए आपको फिर से उन सारे कनेक्शन को सही करके वापस से आपको सबमिट करना पड़ेगा परमिशन के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कि आपका ड्राइंग सारा सही है। तो इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आ जाता है वो स्टेप क्या है, साइट वेरिफिकेशन। साइट वेरिफिकेशन में क्या होगा, इंजीनियर की एक टीम आएगी जो आप जहाँ पे घर बनाना चाहते हो उस साइट पे आएगी और वहाँ पे वो चेक करेगी कि आप जो डीड में जितना ज़मीन दिखाए हो उतना ज़मीन आपका है कि नहीं, ज़्यादा तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप जो प्लान दिखाए हो वो वहाँ पे बनाना सही है कि नहीं है, आसपास का माहौल चेक किया जाएगा। सब चीज़ चेक करने के बाद अगर सब सही है तब जाके वो इंजीनियर क्या करेंगे, अपने ऑफिस जाकर उन सारे डॉक्यूमेंट्स को, उन सारे ड्राइंग को अपने हायर अथॉरिटी के पास सबमिट कर देंगे। इसके बाद क्या होगा, एक बात मैं बताना बात मैं भूल गया, ये जो इंजीनियर है वो जो आपके प्लान को वेरीफाई करेंगे वो डीसीआर के तहत करेंगे। डीसीआर क्या होता है? Development control rules. Development control rules के हिसाब से आपका प्लान सही होना चाहिए, आपका साइट जहाँ पे घर बनाना चाहते हो उसके आसपास का माहौल भी उसी के अनुकूल होना चाहिए। तो सारा चीज़ अगर मैच करता है तभी जाके आपको परमिशन मिलेगा। तो जूनियर इंजीनियर वो लोग क्या किए, सारे फाइल को अपने हायर अथॉरिटी के पास प्लेस कर दिए परमिशन के लिए। अब वो हायर अथॉरिटी फिर से डीसीआर के अनुकूल फिर से रीचेक करेंगे कि कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं हो गई, ठीक है। अगर कोई मिस्टेक होती है तो वापस से वो फाइल आपको दे दिया जाएगा, आपको फिर से करेक्शन करना होगा। मैं मान लेता हूँ कि सारा चीज़ सही है, तब वो क्या करेंगे, फाइनली आपको परमिशन देंगे कि हाँ सब सही है। ठहरिए ठहरिए, परमिशन ऐसे नहीं मिलेगा। ये क्या हुआ कि परमिशन सैंक्शन हुआ, सैंक्शन हो गया, आपको तो अभी तक परमिशन का सर्टिफिकेट, ओरिजिनल कॉपी कुछ नहीं मिला है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, डेवलपमेंट चार्जेस देने होंगे, ठीक है। आपने पहले स्क्रूटनी चार्जेस दिया था काम करने के लिए, काम शुरू करने के लिए, ताकि गवर्नमेंट अपने वैल्यूएबल टाइम को दे आपको काम, आपके काम को करने के लिए। अब क्या होगा, आपको डेवलपमेंट चार्जेस देने पड़ेंगे। जब आप सारा डेवलपमेंट चार्जेस क्लियर कर देंगे उसके बाद ही आपको फाइनली आपके कॉर्पोरेशन की तरफ से, आपके म्यूनिसिपल की तरफ से आपको फाइनल ड्राइंग दिया जाएगा विथ सैंक्शन सर्टिफिकेट। तब जाकर आप क्या कर सकते हैं, अपने घर को बना सकते हैं। फाइनल एनओसी मिलने के बाद ही आप घर बना सकते हैं। एक प्री एनओसी होता है और एक पोस्ट एनओसी होता है। तो घर बनाने से पहले एक एनओसी, सर्टिफिकेट, ड्राइंग सैंक्शन, सारा चीज आपको म्यूनिसिपल से मिल जाएगा। ये सारा चीज मिलने के बाद ही आप अपना घर बना सकते हैं। तो ये एक पूरा डिटेल प्रोसेस था अपने घर के प्लान को सैंक्शन करवाने का। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको अपने घर का प्लान सैंक्शन करवाना है तो आपको इन सारे स्टेजेस से गुजरना होगा। एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आपके प्लान में कुछ मिस्टेक है तो ये मुसीबत भी खड़ा कर सकता है। अगर 3 बार से ज़्यादा अगर आप मिस्टेक करते हैं तो आपका जो ये सबमिशन वाला जो फाइल प्रोसेस केस चल रहा है वो कैंसिल हो जाएगा और आपको फिर रीसबमिट करना होगा एकदम स्टार्टिंग से। इसका मतलब क्या है कि आपको फिर से जब आप सबमिट करोगे तो आपको स्क्रूटनी चार्जेस फिर से देने होंगे। समझ गए मेरी बात? तो इसलिए कोशिश कीजिए आप ऐसे इंजीनियर, ऐसे आर्किटेक्ट को देने के लिए जो कि अच्छे से रिनाउंड हो, मतलब उनका अच्छा खासा नाम हो। ऐसा ना हो जाए कि बार बार गलत कर दे और मुसीबत आपको झेलना पड़ जाए। हाँ, इंजीनियर का तो नाम खराब होगा ही, आर्किटेक्ट का नाम तो खराब होगा ही, मुसीबत आपको भी झेलनी पड़ेगी, पैसा भी आपको एक्स्ट्रा देना पड़ जाएगा। इसलिए अच्छे इंजीनियर, अच्छे आर्किटेक्ट से ही अपना प्लान बनवाएं और पास करवाएं, ठीक है।
तो मैं उम्मीद करता हूँ ये सबमिशन ऑफ ड्राइंग प्रोसीजर आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो सिर्फ अपने तक इस वीडियो को मत रखें, दूसरों को भी शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके, उन्हें भी इनका नॉलेज हो सके। क्योंकि जो गांव के तरफ में रहते हैं उन्हें इसकी नॉलेज नहीं होती है, तो इससे बहुत प्रॉब्लम होता है उनको। तो मैं नहीं चाहता कि आपको कोई प्रॉब्लम हो, क्योंकि मैं घर बनाने के सारे प्रोसेस को आपको स्क्रैच से सिखाने वाला हूँ, एकदम बेसिक लेवल से सिखाने वाला हूँ। आप इसी तरह के वीडियोस और भी पाना चाहते हैं, रेगुलर पाना चाहते हैं, एवरीडे पाना चाहते हैं, अपने घर को बनाने के लिए, अपने घर को अच्छा बनाने के लिए, सेफ बनाने के लिए, सारे प्रोसेस कैसे क्या होता है सब चीज़ जानने के लिए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, ठीक है। सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ नया लेके आने वाला हूँ अपने सपनों के घर बनाने के लिए जो प्रोसीड्योर है उसके बारे में। तो tata, bye bye, take care.